नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। Haryana Vidhan Sabha Chunav के exit poll की श्रृंखला में मैं आपसे अभी तक दो लोकसभा की बात कर चुका हूं, फरीदाबाद और गुरुग्राम। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा haryana की एक प्रमुख लोकसभा सीट जिसमें नौ विधानसभा सीटें हैं, यानी कि नौ सीटें सभी लोकसभाओं में हैं। इस वीडियो में मैं आपसे जिक्र करूंगा रोहतक लोकसभा का। रोहतक लोकसभा जहां पर दीपेंद्र हुड्डा आज से चार महीने पहले सांसद बन गए थे और नौ की नौ विधानसभा सीटों में कांग्रेस की बढ़त हुई थी। चाहे वो बढ़त कोसली विधानसभा में दो वोट की थी और चाहे उसके बाद में किलोई विधानसभा सीट जहां पर बढ़त का बहुत बड़ा मार्जिन था। और इस विधानसभा चुनाव में यानी कि अब 2024 के विधानसभा चुनाव में चार महीने बाद स्थिति क्या बनी हुई है, आपसे चर्चा में हूं लेकर के रोहतक लोकसभा की नौ सीटों को लेकर। रोहतक लोकसभा की बात करें तो यहां की जो नौ विधानसभा सीटें हैं जिनका हेडक्वार्टर रोहतक कहेंगे, रोहतक में भारत भूषण बत्रा, बीबी बत्रा निवर्तमान विधायक, ये कांग्रेस के कैंडिडेट हैं और इनके मुकाबले भारतीय जनता पार्टी ने मनीष ग्रोवर को चुनाव मैदान में फिर उतारा तीसरी बार। मनीष ग्रोवर 2014 के चुनाव में चुनाव जीत गए थे, 2019 में चुनाव हार गए। 2024 के चुनाव से पहले मनीष ग्रोवर का जो सारा नाटकीय घटना घटनाक्रम था, आपको ध्यान होगा, एक बार उन्होंने ऐलान किया कि मैं विधानसभा चुनाव नहीं लड़ूंगा, पार्टी की सेवा करूंगा संगठन में, और 24 घंटे बाद उन्होंने यू टर्न लिया और कहा कि जनता की डिमांड है, मैं चुनाव लड़ूंगा। जनता की डिमांड पर चुनाव लड़ना और अपने मन से चुनाव ना लड़ना, ये दोनों बातें उनको रास नहीं आ रही। अगर मैं आपको रोहतक का बता दूं तो रोहतक सिटी के अंदर भारत भूषण बत्रा जो पिछले चुनाव में जो उनकी लीड लगभग 5000 की थी, वो उस लीड को और बड़ा करने जा रहे हैं, यानी कि रोहतक की शहर विधानसभा सीट बीबी बत्रा के लिए पूरी तरह सेफ है। अगर दूसरी विधानसभा की बात करें तो फिर रोहतक के बाद बात कर लेंगे किलोई की। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सीट, हुड्डा जहां पर पांचवीं बार चुनाव मैदान में थे और उनके सामने जो भारतीय जनता पार्टी ने प्रयोग किया, महिला नेत्री, जिला परिषद की चेयरपर्सन, उनके पति पर आरोप गैंगस्टर होने का, और खुद मंजू हुड्डा जो कैंडिडेट थी वो भी हुड्डा, और उसके साथ साथ वो सोशल मीडिया की एक बड़ी स्टार कह सकते हैं उनको, सोशल मीडिया पर पूरी तरह एक्टिव रहने वाली, गृहिणी से लेकर के और मॉडर्न हर लुक में, लेकिन कोई भी लुक उनका कामयाब नहीं हो रहा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा यहाँ पर बहुत बड़ी बढ़त के साथ में चुनाव जीतने की तरफ हैं।
अगर अगली बात करें तो फिर रोहतक लोकसभा के अंदर बात आ जाएगी बहादुरगढ़ विधानसभा की। बहादुरगढ़ में राजेंद्र जून कैंडिडेट कांग्रेस के निवर्तमान विधायक और उनके मुकाबले राजेश जून। राजेश जून यहाँ पर चुनाव लड़ने के लिए पिछली बार भी मैदान में थे, लेकिन बताते हैं हुड्डा साहब के दखल के बाद वो चुनाव मैदान से साइड हुए। इस बार वो चुनाव मैदान में उतर गए निर्दलीय। भारतीय जनता पार्टी के यहाँ पर पुराने जो नेता रहे कौशिक साहब, वो चुनाव मैदान में थे और मुकाबला यहाँ पर बताया जा रहा है इंडिपेंडेंट और कांग्रेस के बीच, यानी कि चाचा भतीजे के बीच। और इसके बीच में भी हालांकि राजेश जून ने चुनाव बहुत बेहतरी के साथ लड़ा। राजेश जून का जो चुनाव प्रचार चला वो भी पूरा पॉजिटिव वे में था, लेकिन इस सब के बावजूद एक तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा की अपील, दूसरी तरफ कांग्रेस की सरकार की संभावनाएं, ये सब ने मिला करके राजेंद्र जून को यहां पर फिर से बढ़त दिलाने की तरफ है। लेकिन इसके बावजूद भी बहादुरगढ़ विधानसभा को अगर हम ये कहकर चलें कि यहां पर चाचा भतीजे यानी कि राजेंद्र जून और राजेश जून में कांटे की फाइट है। अगली विधानसभा की बात करेंगे तो फिर अगली विधानसभा आएगी झज्जर। झज्जर में गीता भुक्कल कैंडिडेट है कांग्रेस की और यहां पर मुझे लगता नहीं कि और कोई बात की भी जाए। गीता भुक्कल लगातार चौथी बार चुनाव जीतने की तरफ अग्रसर हैं और वो फिर से विधानसभा की तैयारी उनकी पूरी है। अगली विधानसभा की बात करेंगे तो फिर कलानौर। कलानौर से शकुंतला खटक एक बार फिर चुनाव मैदान में ये चुनावी फतेह की तरफ है और रोहतक लोकसभा में जैसा जलवा चला था वो जलवा कायम है। अगली विधानसभा की बात आएगी तो बेरी। बेरी विधानसभा सीट पर रघुवीर सिंह कादियान कैंडिडेट हैं कांग्रेस के, सीनियर नेता हैं, लगातार सातवीं बार एमएलए बनने की तरफ है। हालांकि यहां पर संजय कबलाना को टिकट दिया, संजय कबलाना को जेजेपी से लाए ओपी धनखड़ और ओपी धनखड़ साहब ने टिकट दिलवाया संजय कबलाना को। लेकिन बेरी विधानसभा सीट वही पुराना जो अंदाज चला आ रहा है उसी अंदाज पर अब भी चलने को तैयार है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा का जलवा यहां भी पूरी तरह कायम है। अगर अगली विधानसभा की बात करेंगे तो फिर अगली विधानसभा सीट आएगी महम। महम विधानसभा सीट में कांग्रेस ने आनंद सिंह दांगी के स्थान पर उनके बेटे बलराम दांगी को अब की बार चुनाव मैदान में उतारा और आनंद सिंह दांगी के बेटे बलराम दांगी के मुकाबले जो चुनाव मैदान में रहे वो निवर्तमान विधायक बलराज कुंडू, इंडिपेंडेंट एमएलए। कल का जब विधानसभा चुनाव चल रहा था तो बलराज कुंडू की खबर चली थी कि बलराज कुंडू के साथ में हाथापाई हुई और उनके साथ में अभद्र अशोभनीय व्यवहार की बात भी चली। यहाँ पर एक प्रमुख कैंडिडेट एक और रहे महम के अंदर। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर दीपक हुड्डा को भेजा जो स्थानीय निवासी भी नहीं है।
दीपक हुड्डा एक स्टार कह सकते हैं उनको, क्योंकि वो पायलट थे और उनको यहाँ पे चुनाव मैदान में भेजा गया। दीपक हुड्डा यहाँ पर कोई असर करते दिखाई दिए नहीं। इधर एक भारतीय जनता पार्टी के नेता हुए शमशेर खरखड़ा, उनकी धर्मपत्नी राधा चुनाव मैदान में थी, लेकिन चुनावी लड़ाई है जो वो सीधे सीधे इंडिपेंडेंट यानी कि बलराज कुंडू, जिनकी अपनी पार्टी है, वैसे तो इंडिपेंडेंट कहा कह रहे हैं हम, बलराज कुंडू और बलराम दांगी के बीच कांटे की भिड़ंत है और उसके अंदर एस बलराम कुंडू को दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ हम फिर फिर भी मान करके चलेंगे कि महम में कांटे का मुकाबला हो सकता है। और इस लोकसभा की अगली विधानसभा सीट बादली, बादली से ओम प्रकाश धनखड़ एक बार फिर मैदान में, चुनाव मैदान में उतरे। 2014 में जीत गए थे, 2019 में हार गए। 2024 के चुनाव से पहले जब वो तक वो प्रदेश अध्यक्ष रहे, उन्होंने बादली में खूब अपनी बातें की कि अगर मुझे आप बना दें, मुझे विधायक बना दें तो मैं क्या बन जाऊं पता नहीं। लेकिन बादली विधानसभा सीट पर जो ओम प्रकाश धनखड़ की अपील थी उनका कोई असर दिखाई पड़ नहीं रहा। बादली के निवर्तमान विधायक है कुलदीप वत्स और कुलदीप वत्स एक बार फिर रिपीट होने की तरफ है। और रोहतक लोकसभा की अंतिम विधानसभा सीट जो अहीरवाल से आती है, कोसली, जगदीश यादव, जगदीश यादव लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के अंदर शामिल हुए थे। जगदीश यादव का औरा था और दीपेंद्र हुड्डा की मेहनत, इन दोनों ने मिलकर के कोसली के अंदर भी कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में जिता दिया था। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अपना चेहरा कोसली में बदल दिया और भारतीय जनता पार्टी ने कोसली में अपना चेहरा बदल करके जिन कैंडिडेट पर दाव लगाया वो हुए अनिल यादव, अनिल डहीना, राव इंद्रजीत सिंह के समर्थक। और कोसली विधानसभा को लेकर के जो वर्तमान के राजनीतिक हालात हैं वो बता रहे हैं कि जगदीश यादव यहाँ पर बढ़त बनाए हुए हैं। हालांकि मुकाबला यहाँ भी कांटे का कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कुछ भी हो सकता है कि वैसे अगर कहें तो जब भारतीय जनता पार्टी ने अनिल डहीना, अनिल यादव को कैंडिडेट बनाया था तो उस समय ये कहा गया था कि अनिल यादव चुनाव में कहीं टिकेंगे नहीं, लेकिन चुनाव के बाद की जो स्थिति है वो ये बता रही है कि जगदीश यादव का एस तो है लेकिन मुकाबला कांटे का फंसा हुआ है। तो रोहतक लोकसभा की अगर हम आपको बता दें, छह सीटों पर कांग्रेस क्लियर है और तीन विधानसभा सीटों पर कांग्रेस कांटे की फाइट में है। जिन छह सीटों पर कांग्रेस क्लियर है उनमें रोहतक, रोहतक के अंदर बीबी बत्रा जीत की तरफ है, कांग्रेस क्लियर है। उसके अंदर झज्जर कांग्रेस क्लियर है, बादली कांग्रेस की एक तरफा स्थिति है, कलानौर के अंदर कांग्रेस क्लियर है, किलोई में कांग्रेस एक तरफा है और बेरी कांग्रेस के लिए जीत की तरफ है। जिन तीन विधानसभा सीटों पर बताया जा रहा है कांटे की टक्कर है, उन तीनों के अंदर कोसली आ गई, उनके अंदर बहादुरगढ़ और उनके अंदर तीसरी विधानसभा सीट महम। आप हमारी बात से कितना सहमत है कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।